तो हाय गाइस, आशीष है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने area code, AO type, range code, AO number, ward number, इन सारे डिटेल्स को कैसे आप फाइंड कर सकते हो, कैसे पता कर सकते हो। आज के इस वीडियो में अब मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस मिलती रहे।
तो गाइस अपने Area Code AO Type को फाइंड करने के लिए आपको सबसे पहले अपने क्रोम को ओपन कर लेना है। क्रोम ओपन करने के बाद अब आपको वहां पर लिखना है income tax dot G O V dot in लिख करके अब आपको उसे सर्च कर लेना है। सर्च करते ही अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर के आ जाएगा। अब उस पेज को आपको ऊपर में स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप उस पेज को ऊपर में स्क्रॉल करोगे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नो योर एओ, उस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर के आ जाएगा, जहां पर कि आपसे आपका Pan Card नंबर और मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। अब यहाँ पर तो आपका जो Pan Card नंबर है वो तो आपके पास है नहीं, तो गाइज यहाँ पर आपको आपके फादर या फिर मदर जिनके भी Pan Card हो उनके Pan Card का नंबर यहाँ पर एंटर करना है और अपने मोबाइल नंबर को एंटर कर लेना है। अपने Pan Card और मोबाइल नंबर को एंटर करने के बाद अब आपको नीचे में एक कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है, उस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर के आ जाएगा, जहां पर कि आपसे एक ओटीपी मांगा जाएगा। जो भी फ़ोन नंबर आपने एंटर किया था उस फ़ोन नंबर पर आपको एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर कर लेना है। ओटीपी एंटर करने के बाद अब आपको वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर के आ जाएगा, जहां पर कि आपको दो सेक्शन बने हुए दिखेंगे। सबसे फर्स्ट है बेसिक डिटेल्स और दूसरा है जुरिस्डिक्शनल डिटेल्स। फर्स्ट सेक्शन में आपको आपके Pan Card नंबर, नेम और आपका जो Pan Card है वो एक्टिव है या फिर इनएक्टिव है, ये आपको वहां पर शो होगा। सेकंड सेक्शन जहां पर लिखा हुआ है जुरिस्डिक्शनल डिटेल्स, यहाँ पर आपके जो भी AO Type है, Area Code है, Range Code है, एओ नंबर है, ये सारे डिटेल्स आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज इसी तरीके से आप अपने Area Code और AO Type को फाइंड कर सकते हो।